दोस्तो इंडिया उसे ज आस्टेलिया के बीच में आज यहां पे तीसरे टेस्ट के पहले दिन का मुकाबला खेला जा रहा है और ऐसा लग रहा है कि यह मुकाबला भी तो तीन दिश के अंदर जिम्टेगा है क्योंकि यहां पे ऑस्टेरिया की तेज गेंद बाद मैथ्यू कुने मन ने टीम इंडिया को आल आउट कर दिया है जियां दोस्तों एक सो आट रहने अपनी की पूरे अभी तक के इतिहास में टीम इंडिया के सबसे चौथा यह लोईस्ट स्कोर है जिसे मैथ्यू कुने मन ने अपनी फिड़की में पूरी टीम इंडिया के पल्ले बाजों को फसा लिया और सबको पाविलियन का रास्ता दिखा दिया जियां दोस्तों मैथ्यू कुने मन ने बहुत ही की बैतरीन यहां गेंद बाजी की है और पांच विकेट टोटल अपने नाम कियें फस्ट फाइम इकेट हॉल यहां मैथी कुनेवन के नाम हमें देखने को मिला काफी यहां पे डेब्यू कर रहे हैं यहां पे गेंदबाज थे और इसी सिरीज में उन्हों डेब्यू किया है और बहुत ही बैतरी उन्होंने गेंदबाजी की है बड़े बड़े यहां पे दिगजो का विकेट लिया रोहिसर मचतेस्वर्थ पोजारा सहित रविंद्र जड़ेजा और यहां पे लास्ट में जाके उमेस यादव को LBW करने के बाद पांच विकेट इनके करियर में हमें देखने को एक 5 विकेट हॉल हीगा तो दोस्तों आपको क्या लगता ऑस्टेलिया कितने पर ओल आउट होगी कमेंट करगे में जरू बताइएगा